हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class6 की आपकी गणित की वर्कशीट नंबर 31। डेट है आपकी 28 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट का चैप्टर है आपका प्रायोगिक ज्यामिति, जिसमें हम एक रेखाखंड का लंब समद्विभाजक सीखेंगे आज। आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम रूलर और प्रकार की सहायता से इसकी रचना करेंगे। सबसे पहले रचना के चरण दिए गए हैं आपके। अ, सबसे पहला चरण है आपका कि किसी भी लंबाई का एक रेखाखंड ए एक्स खींचिए। तो आप कितने भी सेंटीमीटर की पहले एक लाइन खींच लीजिएगा। लाइक आपने मान लीजिए 6 सेंटीमीटर की एक लाइन ले ली, उसका नाम रख दीजिए ए एक्स, ठीक है। सेकंड चरण दिया गया है आपका कि ए को केंद्र मानकर प्रकार की सहायता से दो चाप लगाइए, एक रेखाखंड ए एक्स के ऊपर और एक इसके नीचे, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। तो अब ए पॉइंट को लेके यहाँ पे अपना प्रकार रख के आपको एक चाप ऊपर लगाना है और एक चाप नीचे लगाना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट थर्ड स्टेप में आपको बताया गया है कि एक्स को केंद्र मानकर और चरण दो वाली त्रिज्या लेकर प्रकार की सहायता से दो चाप लगाइए। ये दो चाप पहले वाली चाप को बी और सी पर काटती है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। तो पहली चाप हमने यहाँ से लगाई थी, ठीक है, एक नीचे की तरफ और एक ऊपर की तरफ। अब दूसरी चाप हम यहाँ से, यानी कि जो एक्स है वहाँ से लगाएंगे, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, जो इसको बिल्कुल बराबर भागों में काटेगी। और इन दोनों का नाम रख देंगे, जैसे ऊपर नाम रख दिया गया बी, नीचे रख दिया गया सी, ठीक है। उसके बाद बी सी को मिलाया गया है, बी सी को मिलाइए, या एक्स ए एक्स को एम पर काटता है। तो जो दो चाप लगाया गया था इस तरह से, उन दोनों को हम मिला देंगे। तो जिस पॉइंट पे ये काटेगी, ठीक है, उसका भी हम एक नाम रख देंगे, तो एम नाम रख दिया गया है। यही हमारा क्या होगा, लंब समद्विभाजक कहलाएगा, ठीक है। यहाँ पे नोट दिया गया है, अपने डिवाइडर के प्र-, अ, का प्रयोग करके जांच कीजिए कि एम रेखाखंड ए एक्स का मध्य बिंदु है, यानी ये बिल्कुल बीच में। अगर आप 6 सेंटीमीटर का रेखाखंड लेते हैं तो ये बिल्कुल 3 सेंटीमीटर पे कट करेगा, तो इसे हम मध्य बिंदु कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके लिए कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि 7.5 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए और उसका लंब समद्विभाजक खींचिए। तो आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसा कि यहाँ पे बताया गया है, एक 7.5 सेंटीमीटर की रेखा खींचनी है, ठीक है, और उसका नाम रख दीजिए आप ए और बी, ओके। उसके बाद ए से ए पे आपको अपना नुकीला प्रकार जो है, नुकीली साइड, उसको यहाँ पे रखना है, ए के ऊपर रखना है, और एक चाप लगाना है यहाँ ऊपर की तरफ और एक चाप लगाना है नीचे की तरफ। फिर बी को केंद्र मानकर एक चाप आप ऊपर की तरफ लगाएंगे, एक चाप नीचे की तरफ लगाएंगे, ठीक है। और उसके बाद आप इसको मिला देंगे इस तरह से। जब आप स्केल से मिलाओगे तो बिल्कुल सही आएगा। और इसका एक नाम रख दोगे, मान लीजिए आपने इसका एम नाम रख दिया, ठीक है, और ऊपर भी हम इसका नाम रख देते हैं सी, इसका नाम रख देते हैं डी। तो ये हमारा लंब समद्विभाजक बनके तैयार हो जाएगा। देखिए आप जब नोटबुक पे बनाओगे तो ये बिल्कुल ऐसे बन के आपको लगेगा, ठीक है। आप यहाँ पे 7.5 सेंटीमीटर भी लिख दीजिएगा कि हमारा इतना बड़ा रेखाखंड है, ओके। देन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 5.6 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड CD खींचिए और उसका लंब समद्विभाजक खींचिए। तो हमें 5.6 सेंटीमीटर लेना है। तो सबसे पहले हम 5.6 सेंटीमीटर कुछ इस तरह से लेंगे रूलर की सहायता से। एक कोने का नाम रखेंगे सी, एक का कोने का नाम रखेंगे डी, ठीक है। उसके बाद सी से आपको एक चाप लगाना है ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, ठीक है। उसके बाद डी से आपको चाप लगाना होगा एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ। यहाँ से डी से आप एक चाप लगाएंगे ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको मिला देंगे इस तरह से, ठीक है। आप स्केल से मिलाओगे तो बिल्कुल ये स्ट्रेट लाइन आएगी। ऊपर आप नाम रख दीजिए ई और नीचे रख दीजिए एफ, और जहाँ पे ये एक दूसरे को कट करिए उसका नाम रख सकते हैं हम ओ, ठीक है। तो बिल्कुल आपकी कुछ इस तरह की फिगर तैयार हो जाएगी सेकंड, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लंबाई 12 सेंटीमीटर वाला एक रेखाखंड खींचिए, रूलर और प्रकार की सहायता से इसके चार बराबर भाग भाग कीजिए। तो अभी तक हम सिर्फ दो बराबर भाग कर रहे थे, एक और दो, ठीक है। अब हमें चार बराबर भागों वाला खींचना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप 12 सेंटीमीटर की एक लाइन खींचिए, जैसा कि यहाँ पर खींचा गया है, ए और बी ऐसे, ठीक है। इसका नाम रख दीजिए ए, इसका नाम रख दीजिए बी। उसके बाद आपको वही प्रोसेस पहले तो दोहराना है कि ए से ए को केंद्र मान के आप एक चाप ऊपर लेंगे, एक चाप नीचे लेंगे, फिर बी को केंद्र मान के आप एक चाप ऊपर लेंगे और एक चाप नीचे लेंगे, और उसके बाद इसे मिला देंगे, ठीक है। ए और बी को हम इस तरह से मिला देंगे। तो इसका नाम रख लिया हमने, मान लीजिए सी, इसका नाम रख लीजिए डी, और ये कहाँ पे कट कर रहा है, ओ, ठीक है, ओ पे कट कर रहा है। अब हमको इसे चार बराबर भागों में बांटना है। अभी तो ये दो बराबर भागों में बटा है, तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट आपको ए से, ठीक है, ए से एक ऊपर की तरफ चाप लगाना है, एक नीचे की तरफ लगाना है। उसके बाद ओ से आपको अपना अगला चाप लगाना है, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, ठीक है। और सेम यही प्रोसेस आपको जो आपकी राइट साइड है वहाँ पे भी दोहराना है। ओ से आप एक ऊपर की तरफ चाप लगाएंगे, एक नीचे की तरफ। उसके बाद बी से आप एक ऊपर की तरफ चाप लगाएंगे और एक नीचे की तरफ, ठीक है। पहले आपको ए और ओ से लगाना है, फिर आपको ओ और बी से लगाना है, और उसके बाद आप अपनी स्केल की सहायता से इसको, इसकी लाइन जो है वो ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। जैसे सबसे पहले हम इसे ड्रॉ करते हैं, ये हो गया, ठीक है। इसका नाम रख दीजिए आप ई एफ, ई एफ, ठीक है। और अगली जो आपकी लाइन होगी उसका भी हम कुछ नाम रख देते हैं, लाइन खींच के इस तरह से आपने लाइन खींची, इसका नाम रख दीजिए जी और एच, ठीक है। और ये जिस पॉइंट पे काट रही है उसका भी नाम रख देते हैं, मान लीजिए इसका नाम पी रख दिया और इसका नाम क्यू रख दिया, तो आपकी कुछ इस तरह से फिगर बन के आएगी, ठीक है। तो ये आपको एक दो तीन चार बराबर भागों में कट रही है ना, इस तरह से कटेगी। आप जब बनाएंगे तो ये बिल्कुल कुछ ऐसा लगेगा आपका, ठीक है। एक बार और देख लेते हैं। आपको पहले एक लाइन लेनी है, ठीक है। उसके बाद ए ए और बी से आपको चाप लगाना है, ए से एक ऊपर चाप एक नीचे चाप, ठीक है। फिर बी से आपको कट करना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, ए को पॉइंट लेके और बी को पॉइंट लेके इस तरह से चाप लगाएंगे, ठीक है, और उसको मिला देंगे। उसी तरह से आप ओ और बी को लेके चाप लगाएंगे, एक ऊपर की तरफ एक नीचे की तरफ, ठीक है, ऐसे। और उसके बाद आप सारी लाइंस को मिला देंगे और उनकी नेमिंग कर देंगे। ओके, तो ये थी आज की आपकी छोटी सी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो।